सर्वेभ्यो नमो नमः। मम नाम डॉक्टर लूनेश कुमार वर्मा, व्याख्याता शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय छछानपैरी, जिला रायपुर मध्ये अहं व्याख्याता रूपेण पदस्थोऽस्मि। अद्य वयं पठामः नवम्याः कक्षायाः संस्कृत विषयम्। प्यारे बच्चों, आप सभी संस्कृत के विषय में जानते हैं, संस्कृत साहित्य को जानते हैं। संस्कृत साहित्य विश्व साहित्य का अतुल साहित्य है, अपार साहित्य है। इनमें ज्ञान विज्ञान की बातें निहित हैं। न केवल ज्ञान विज्ञान की बातें अपितु नीति की बातें भी इनमें समाहित हैं। तो ऐसे ही जो नीति युक्त श्लोक कहे गए हैं, वचन कहे गए हैं, इन्हें ही नीति वचन या सुभाषित श्लोक या सुभाषित वचन भी कहा जाता है। तो आइए हम ऐसे ही नीति वचनों को आज हम अध्ययन करेंगे पाठ सुभाषितानि के माध्यम से। तो अद्य वयं पठामः सुभाषितानि। तो आइए हम सबसे पहले इस पाठ में जो सुभाषित श्लोक दिए हैं, इन श्लोकों को सुनते हैं।
तपोबलं तापसानां तपोबलं तापसानां ब्रह्म ब्रह्मविदां बलं हिंसाबलं साधूनां क्षमा गुणवतां बलम्। उद्योगे नास्ति दारिद्र्यं जपतो नास्ति पातकं मौने च कलहो नास्ति नास्ति जागरिते भयम्। विद्या विवादाय धनं मदाय शक्तिः परेषां परिपीडनाय। खलस्य साधोर्विपरीतमेतद् ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। येषां न विद्या न तपो न दानं ज्ञानं न शीलं गुणो न धर्मः। ते मर्त्यलोके भुवि भारभूता मनुष्यरूपेण मृगाश्चरन्ति। सुखार्थिनः कुतो विद्या, नास्ति विद्यार्थिनः सुखम्। सुखार्थी वा त्यजेत विद्यां, विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम्। छिन्नोऽपि रोहति तरुः, क्षीणोऽप्युपचीयते पुनश्चन्द्रः। इति विमृशन्तः सन्तः सन्तप्यन्ते न लोकेषु। यथा चतुर्भिः कनकं परीक्ष्यते निघर्षणच्छेदनतापताडनैः, तथा चतुर्भिः पुरुषः परीक्ष्यते त्यागेन शीलेन गुणेन कर्मणा। न सा सभा यत्र न सन्ति वृद्धा, न ते वृद्धा ये न वदन्ति धर्मम्। नासौ धर्मो यत्र न सत्यमस्ति, न तत् सत्यं यच्छलेनाभ्युपेतम्। पुष्पे गन्धं तिले तैलं, काष्ठेऽग्निं पयसि घृतम्, इक्षौ गुडं तथा देहे पश्यात्मानं विवेकतः। सत्येन धार्यते पृथिवी, सत्येन तपते रविः। सत्येन वाति वायुश्च, सर्वं सत्ये प्रतिष्ठितम्।
प्यारे बच्चों, अभी हमने पाठ सुभाषितानि को भली भांति सुना और अब आइए हम इन्हें क्रमशः एक एक श्लोक करके इनके अर्थ को, इनके भाव को समझते हैं और साथ ही साथ जो व्याकरणिक तत्व इन श्लोकों में हैं उन्हें भी हम समझने का प्रयास करते हैं। पहला श्लोक है तपोबलम तापसानां ब्रह्म ब्रह्मविदां बलम हिंसा बलम साधूनां क्षमा गुणवतां बलम। यह हमारा पहला श्लोक है। तपो बलम तापसानां। ध्यान दीजिएगा, जब हम इन श्लोकों की चर्चा कर रहे हैं, जैसे हम पहला श्लोक देख रहे हैं तो इसमें चार चरण हैं। कौन कौन से चार चरण हैं? तपोबलम तापसानाम, यह प्रथम चरण है। ब्रह्म ब्रह्म विदाम बलम, यह द्वितीय चरण है।
हिंसा बलम साधु नाम, यह तृतीय चरण है। और चतुर्थ चरण है क्षमा गुणवताम बलम। तो इन चार चरणों से मिलकर हमारा यह अनुष्टुप छंद युक्त श्लोक जो है बना हुआ है। आइए इसके भावार्थ को समझें। इससे पहले इस श्लोक में जो व्याकरणिक तत्व है इन्हें समझने का प्रयास करते हैं। तपो बलम, यह जो पद दिख रहा है यह संधि युक्त पद है। संधि जब हम अलग करेंगे तब यह बनेगा तपः धन बलम इति तपो बलम। यहां पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। तापसा नाम, यह जो शब्द दिख रहा है तापस मूल शब्द है। इसका तात्पर्य होता है तपस्वी या सन्यासी। तो तापस शब्द में षष्ठी विभक्ति बहुवचन का यह रूप प्रयुक्त हुआ है और इस तरह से फिर रूप बना है तापसा नाम, तपस्वियों का। ब्रह्म ब्रह्म विदाम बलम, हिंसा बलम साधु नाम। देखिए बलम साधु नाम, यह जो शब्द दिख रहा है यह संधि युक्त पद है। यहां हम संधि अलग करें, बलम धन असाधु नाम इति बलम साधु नाम। बलम मतलब बल और असाधु नाम मतलब जिसे हम दुर्जन कहते हैं। असाधु नाम का तात्पर्य होता है, देखिए साधु मूल शब्द है, इसमें अ उपसर्ग का योग हुआ है और इस तरह से यह विलोम अर्थ देने वाला हुआ। साधु का अर्थ होता है सज्जन, असाधु का तात्पर्य हुआ दुर्जन। तो असाधु इस शब्द की षष्ठी विभक्ति बहुवचन का यह रूप है असाधु नाम। तो दुर्जनों का क्षमा गुणवताम बलम। तो यहां देखिए जो विभिन्न लोग हैं, जो तपस्या करने वाले लोग हैं, जो ब्रह्म की उपासना करने वाले लोग हैं, जो हिंसक लोग हैं, उन सब की विशेषताएं क्या है, जो गुणवान लोग हैं, तो इन सब के विशेषताओं को यहां बताने का प्रयास किया गया है। तो तपो बलम तापसा नाम, तपस्या बल है किसका? तापसों का, अर्थात सन्यासियों का। तो सन्यासियों का बल क्या है? तप है। जो तपस्वी हैं उनका बल क्या है? उनका बल है तप। इसीलिए कहा गया है तपो बलम तापसानाम, तपस्वियों का बल तप है। ब्रह्म ब्रह्म विदाम बलम, और ब्रह्म, ब्रह्म कहा जाता है वेद को।
तो ब्रह्म जो है, ब्रह्म ज्ञानियों का बल है। हिंसा बलम साधुनाम, असाधुनाम, अर्थात दुर्जनों का। दुर्जनों का बल क्या है? दुर्जनों का बल है हिंसा, अर्थात उनकी प्रवृत्ति है। जो दुष्ट होते हैं, जो दुर्जन होते हैं, ये गलत मार्ग को अपनाते हैं और गलत मार्ग को अपनाते हुए वे हिंसा जैसे निंदनीय कृत्यों को करने से भी परहेज नहीं करते हैं। इसलिए कहा गया हिंसा बलम साधुनाम, अर्थात दुर्जनों का बल हिंसा है। क्षमा गुणवताम बलम, और जो गुणवान लोग होते हैं, जो सज्जन होते हैं, जो अच्छे लोग होते हैं, इनका बल है क्षमा करना, दया करना, त्याग करना, परोपकार करना। इसलिए कहा गया क्षमा गुणवताम बलम। जो गुणवान लोग होते हैं, जो सज्जन होते हैं, इनका बल क्षमा करना है, नेक कार्य करना है, परोपकार करना है, जिसको हम सील कहते हैं, जिसको व्यवहार कहते हैं, इसका पालन करते हैं कौन? सज्जन। इसलिए कहा गया क्षमा गुणवताम बलम, क्षमा गुणवान लोगों का बल है। आइए इस श्लोक का हम अर्थ देखते हैं। तो श्लोक है तपो बलम तापसा नाम ब्रह्म ब्रह्म विदाम बलम हिंसा बलम साधूनाम क्षमा गुणवताम बलम। तपस्या सन्यासियों का बल है, ब्रह्म अर्थात वेद ब्रह्मचारियों का बल है। इसी तरह हिंसा बलम साधूनाम, हिंसा दुर्जनों का, दुष्टों का बल है। क्षमा गुणवताम बलम, और सज्जनों का बल क्षमा करना है। तो ये इस श्लोक का अर्थ हो गया। अब इस श्लोक से संबंधित कुछ प्रश्न विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। एक तो इस श्लोक का भावार्थ पूछा जा सकता है, साथ ही इस श्लोक का अर्थ पूछा जा सकता है, या श्लोक के किसी पद को, जो चार चरण अभी यहां मैंने बताया, उन चार चरणों में से किसी एक चरण का अर्थ पूछा जा सकता है। कहा जा सकता है तपोबलम तापसा नाम, इस वाक्य का अर्थ लिखिए। तो आपको लिखना है, क्या लिखेंगे? तपस्वियों का, सन्यासियों का बल तप है। तो इसी तरह से जो अलग-अलग चरण हैं, उन चरणों से संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। और साथ ही साथ कुछ शब्द हैं, जैसे कहा जा सकता है तपस्या इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, अर्थात तपस्या इस पद के अर्थ में इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है।
तो तपस्या इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति तपः। अर्थात तपस्या के अर्थ में तप, इस शब्द का प्रयोग इस श्लोक में हुआ है। ऐसा आप इसका उत्तर दे सकते हैं। इस तरह से प्रश्न किया जा सकता है, तपस्वीणाम तपस्वीनाम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। तो तपस्वी के अर्थ में कौन सा पद का प्रयोग हुआ है? यहाँ तापस शब्द का प्रयोग हुआ है। तो तपस्वी नाम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति तापसा नाम। जिस तरह से पर्याय पदों को पूछा जा रहा है, इसी तरह से हो सकता है विपर्यय या विलोम पदों को भी पूछा जा सकता है। जैसे अहिंसा इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। अर्थात अहिंसा इस पद के विलोम या विपर्यय के रूप में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? उत्तर होगा अहिंसा इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति हिंसा। अहिंसा का विलोम क्या होता है? हिंसा। तो अहिंसा का विलोम पद इस श्लोक में हिंसा यह प्रयुक्त हुआ है, ऐसा आप उत्तर दे सकते हैं। चाहे प्रश्न हिंदी में पूछा जाए, चाहे प्रश्न संस्कृत में पूछा जाए, आप इस तरह के उत्तर दे सकते हैं। ऐसे ही दुर्जनानाम इति पदस्य अस्मिन् श्लोके विपर्यय पदम किम प्रयुक्तम। अर्थात दुर्जनानाम इस पद के विपर्यय या विलोम अर्थ में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? दुर्जनानाम इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदमस्ति असाधूनाम। अर्थात दुर्जनानाम इस पद के विलोम के रूप में इस श्लोक में जो प्रयुक्त पद है वह है असाधुनाम। असाधुनाम जो है दुर्जना नाम का विलोम क्यों होगा? वो इसलिए क्योंकि असाधु का तात्पर्य होता है दुर्जन, और असाधु नाम जो कह रहे हैं, असाधु शब्द में षष्ठी विभक्ति बहुवचन का प्रयोग हुआ है। इसी तरह से असाधु के विलोम दुर्जन शब्द में भी षष्ठी विभक्ति बहुवचन का रूप यहाँ प्रयुक्त हुआ है, जिसके विषय में यह प्रश्न किया गया था। तो दुर्जना नाम इति पदस्य अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त विपर्यय पदमस्ति असाधुनाम।
तो इस तरह से प्रश्न से श्लोक से संबंधित जो विभिन्न प्रश्न पूछे जाएं, इनके उत्तर हम दे सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला श्लोक है, उद्योगे नास्ति दारिद्र्यं जपतो नास्ति पातकम, मौने च कलहो नास्ति नास्ति जागरिते भयम। यहां भी चार चरण हैं, तो विभिन्न चरणों से संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। आइए पहले हम श्लोक के भावार्थ देखते हैं। उद्योगे नास्ति दारिद्र्यम, दारिद्र्य कहते हैं निर्धनता को, दरिद्रता या दारिद्र्य। दरिद्र मूल शब्द है और इसका भाववाचक जब बनाते हैं तब वो बन जाता है दारिद्र्य या दरिद्रता। तो उद्योगे, उद्योग कहते हैं परिश्रम को। उद्योगे मतलब परिश्रम में या परिश्रम करने पर। नास्ति, नास्ति यह जो पद है यह संधि युक्त पद है। इसमें से हम संधि अलग करें, न धन अस्ति इति नास्ति, यह हो गया दीर्घ स्वर संधि। तो उद्योगे नास्ति दारिद्र्यम, परिश्रम करने पर निर्धनता नहीं है या नहीं होती है। अर्थात जो व्यक्ति परिश्रम करता है उस परिश्रम से उसे धन की प्राप्ति होती है और इस तरह से वह निर्धन नहीं रहता है, वह दरिद्र नहीं रहता है। अर्थात जो व्यक्ति परिश्रम करता है उसे किसी के आगे हाथ फैलाने की आवश्यकता नहीं होती है, किसी से मांगने की आवश्यकता नहीं होती है। जब भी धन की आवश्यकता हो तो हो या अपनी विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए व्यक्ति को क्या करना चाहिए? परिश्रम करना चाहिए। क्यों परिश्रम करना चाहिए? उद्योगे नास्ति दारिद्र्यम, क्योंकि परिश्रम करने पर निर्धनता या दरिद्रता नहीं रहती है। हमारी विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति परिश्रम करने से हो जाती है। परिश्रम करने से धन प्राप्त होता है और उस धन से हम अपनी विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकते हैं। इसलिए हमें सतत परिश्रम करना चाहिए। तो उद्योगे नास्ति दारिद्र्यम, परिश्रम करने पर निर्धनता नहीं रहती है। जपतो नास्ति पातकम, और जप करने से पाप नहीं है। अर्थात हम अपना कार्य करते रहें, ईश्वर का भजन करते रहें, इसमें कहीं कोई पाप नहीं है। मौने च कलहो नास्ति, देखिए नास्ति शब्द बार बार आया है, जहां भी आया है आप इसका संधि विच्छेद कर सकते हैं। न धन अस्ति इति नास्ति, दीर्घ स्वर संधि।
दीर्घ स्वर संधि के नियम आप जानते हैं। जब समान स्वर आपस में मिलते हैं और वह दीर्घ हो जाता है, वहां दीर्घ स्वर संधि होता है। जैसे नास्ति कहते हैं तो न धन अस्ति, न कहते हैं तो न में अ मिला हुआ है और उसी के साथ फिर अस्ति का अ, तो न का अ और अस्ति का अ, ये दोनों मिलकर क्या हो जाता है, आ हो जाता है। तो इस तरह से न धन अस्ति इति नास्ति यह बना। तो यहाँ दीर्घ स्वर संधि का उदाहरण है। तो इसी तरह से पाठ में या कहीं पर भी आ, कोई भी उदाहरण आता है, कोई भी शब्द आता है, तो संधि के जो विभिन्न नियम हैं उनके अनुसार उन शब्दों का आप विच्छेद कर सकते हैं। मौने च कलहो नास्ति। और देखिए, बात यदि कलह की आती है, बात लड़ाई झगड़ा की आती है, तो लड़ाई झगड़ा कब होता है? जैसे कहा जाता है कि ताली जो है दोनों हाथ से बजती है, अर्थात कहीं पर कोई विवाद हो रहा है, कोई बात हो रही है और आप उसमें अपनी बातें मिलाते जा रहे हैं, तब ये क्या होता है? ये आग में घी डालने जैसा होता है। ऐसी स्थिति में उस विवाद को शांत करने का उत्तम तरीका क्या है? वहां पर चुप रहना, मौन रहना, यह उत्तम तरीका है। इससे कलह या झगड़ा नहीं होता है। इसीलिए कहा गया है मौने च कलहो नास्ति, मौन रहने पर कलह नहीं होता है। नास्ति जागरिते भयम, जागरिते अर्थात जागृत रहने पर, सजग रहने पर, भयम भय। कोई व्यक्ति यदि पहले से ही सतर्क हो, सजग हो, तो उसको किसी चीज का भय नहीं होता है। जो आपदा आने वाली होती है, इसका व्यक्ति यदि उचित प्रबंध पहले से कर ले तो उसको किसी का भय नहीं होता है। इसीलिए कहा गया नास्ति जागरिते भयम, अर्थात जागृते, जागृत रहने पर या जागते रहने पर, जागते रहने का मतलब सतर्क रहने पर भय नहीं होता है। तो उद्योगे नास्ति दारिद्र्यम जपतो नास्ति पातकम मौने च कलहो नास्ति नास्ति जागृते भयम। इस श्लोक का अर्थ होता है परिश्रम करने पर निर्धनता नहीं है, जप करने से पाप नहीं है, मौन अर्थात चुपचाप रहने पर कलह या झगड़ा नहीं है, और नास्ति जागृते भयम, सतर्क रहने पर भय नहीं होता है। इसलिए हमें सतत क्या करना चाहिए? परिश्रम करना चाहिए। सतत परिश्रम करने से दरिद्रता या निर्धनता नहीं होगी। और जपतो नास्ति पातकम, और जप करने से ईश्वर का भजन करने में कोई पाप नहीं है। और मौन रहने पर हम लड़ाई झगड़ा विवाद जो होता है, कलह जो होता है, इससे बच सकते हैं। और इसी तरह से हम सतर्क रहते हैं। समय से पहले यदि हम सतर्क रहते हैं तो हमें कोई भय नहीं होता है। तो ये श्लोक का अर्थ हुआ। आइए श्लोक के आधार पर कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं विभिन्न परीक्षाओं में। एक तो यह पूछा जा सकता है कि श्लोक में जो चार चरण हैं, इनके पूरे श्लोक का अर्थ पूछा जा सकता है। एक, दूसरा, इनमें से किसी एक चरण का अर्थ पूछा जा सकता है, या कभी वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो होते हैं इन प्रश्नों में भी श्लोक से संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। जैसे कहा जा सकता है जपतो नास्ति, अब उसके बाद अलग-अलग आपको विकल्प दिए जा सकते हैं, दारिद्र्यम, पातकम, कलहो, भयम, इस तरह से। तो चार चरण है तो चारों चरण से इस इस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो आप यदि भली भांति श्लोक का अध्ययन किए हैं तो आप इसका सही उत्तर दे सकते हैं। सही उत्तर क्या होगा? जपतो नास्ति पातकम। बस ऐसे ही आपको करना है। इसी तरह से विभिन्न जो रिक्त स्थान संबंधी प्रश्न पूछे जाते हैं उनमें भी किसी एक पद के आधार पर आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। जैसे मौने च रिक्त स्थान नास्ति। अब यहाँ आपको क्या करना है? रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। तो श्लोक यदि आप भली भांति जानते हैं तो इसका उत्तर सही रूप से दे सकते हैं। मौने च रिक्त स्थान के स्थान पर क्या आएगा? बिल्कुल सही, यहाँ पर आएगा कलहो। कलहो या कलह। कलहो नास्ति कहते हैं, यह संधि युक्त पद है। संधि यदि अलग करते हैं तो रूप बनेगा कलहो नास्ति कलह धन ना, न धन अस्ति। तो कलह धन न, यहाँ पर विसर्ग संधि, और न धन अस्ति यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि। तो मौने च रिक्त स्थान नास्ति ये लिखा हुआ है, तो यहाँ आप लिख सकते हैं कलहो भी लिख सकते हैं संधि के रूप में, या कलह भी कर सकते हैं। तो कलह कहेंगे तो ये क्या होगा? ये उसका प्रथम विभक्ति एक वचन का रूप होगा। यदि कलहो लिखते हैं तो यहाँ पर विसर्ग संधि का नियम लागू हो जाता है। वो भी कलहो लिखते हैं यह भी सही है, और कलह यह लिखते हैं यह भी सही होगा। तो इस तरह से परीक्षा में विभिन्न तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं।
कभी-कभी यह भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि परिश्रमे इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। अर्थात परिश्रमे अर्थात परिश्रम में, इस अर्थ में इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? तो कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? उद्योग, बिल्कुल सही, उद्योगे। तो उत्तर हमको लिखना होगा परिश्रमे इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति उद्योगे। इस तरह प्रश्न पूछा जा सकता है, निर्धनता, निर्धनता इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। निर्धनता के अर्थ में इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? तो दारिद्र्यम इति पदस्य प्रयोगम निर्धनता कृते अस्मिन् श्लोके अस्ति। अर्थात दारिद्र्यम इस पद का प्रयोग जो है निर्धनता के अर्थ में इस श्लोक में हुआ है। पातकम, पातकम कहते हैं पाप को, तो इसका भी पर्याय आपको पूछा जा सकता है। साथ ही विलोम पद भी पूछा जा सकता है, जैसे निर्भयम इति पदस्य विलोम पदम वा विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। तो निर्भयम इस पद के विलोम या विपर्यय के रूप में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? तो उत्तर क्या होगा? भयम, बिल्कुल सही है। तो उत्तर हमको उसी भाषा में लिखना है, किस भाषा में? जिस भाषा में प्रश्न किया गया है। तो निर्भयम इति पदस्य विपर्यय पदम या विलोम पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति भयम। तो इस तरह से श्लोक से संबंधित जो विभिन्न प्रश्न पूछे जाएं इनका उत्तर आप भली भांति दे सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला श्लोक है, अगला श्लोक है विद्या विवादाय धनं मदाय शक्ति परेषां परिपीडनाय खलस्य साधोर्विपरीतमेतद् ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। इस श्लोक में भी चार चरण हैं। इन चारों चरणों से संबंधित विभिन्न प्रश्न पूछे जा सकते हैं। विद्या विवादाय, विद्या प्रथम विभक्ति एक वचन का शब्द है, आकारांत। और विवादाय, विवाद मूल शब्द है, चतुर्थी विभक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है विवाद के लिए। तो विद्या विवादाय, ध्यान दीजिएगा, इस श्लोक का जब हम अर्थ देखते हैं तो चतुर्थ चारों चरणों को हम देखते हैं, देखना होगा हमें। तो विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति परेशाम परिपीडनाय खलस्य साधोर विपरीत में तद ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। ये पूरा श्लोक है। इसमें खलस्य यह जो शब्द जो तृतीय चरण में प्रयुक्त हुआ है, इसका अर्थ जो है सबसे पहले आता है। तो खलस्य विद्या विवादाय, खल कहते हैं दुष्ट को। प्रश्न पूछा जा सकता है, खलस्य अर्थात दुष्टस्य, खल मतलब होता है दुष्ट या दुर्जन। तो खलस्य विद्या विवादाय, दुष्ट की विद्या या दुर्जन की विद्या जो है वो किस लिए होती है? विवादाय, विवाद के लिए होती है। और खलस्य धनम मदाय, और दुष्ट व्यक्ति का धन जो होता है वह अहंकार के लिए होता है, मद के लिए होता है। खलस्य शक्ति परेशान परिपीडनाय, और दुष्ट व्यक्ति की शक्ति जो होती है वो किस लिए होती है? परेशान परिपीडनाय, दूसरे व्यक्ति को पीड़ा देने के लिए होती है। तो इस तरह से खलस्य पद जो तृतीय चरण में आया है, इसका अर्थ जो है प्रथम और द्वितीय चरण के लिए है। तो खलस्य विद्या विवादाय, दुष्ट व्यक्ति की विद्या जो है विवाद के लिए होती है, धन जो है वो खलस्य धनम मदाय, और खल का अर्थात दुष्ट का धन जो है वो मद के लिए या अहंकार के लिए होता है। इसी तरह से खलस्य शक्ति है, दुष्ट व्यक्ति की शक्ति परेशान परिपीडनाएं, दूसरों को पीड़ा देने के लिए होता है। तो ये एक हुआ। और दूसरा मानी खल की विशेषताएं क्या है, ये इतने शब्दों में बताया गया। आगे की जो पंक्ति है उनमें साधोर विपरीत में तद, इसके विपरीत साधो, साधो शब्द कैसे बनता है? देखिए, साधोर विपरीत मेतद ये जो शब्द कह रहे हैं इसका हम संधि विच्छेद करें तो साधोह धन विपरीतम धन एतद, साधोह धन विपरीतम, यहाँ पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ। इसी तरह से विपरीतम धन एतद, यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। तो साधोह, साधोह शब्द कैसे बनता है? साधु मूल शब्द है। साधु शब्द के पंचमी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति एक वचन में रूप बनता है साधोह।
तो यहाँ पर जो साधो रूप प्रयुक्त हुआ है, वह पंचमी विभक्ति का नहीं है। कौन सा है? यह षष्ठी विभक्ति एक वचन का यह रूप है। और इसका तात्पर्य क्या होता है? इसका तात्पर्य होता है, साधो का तात्पर्य होता है यहाँ पर साधु का। साधो विपरीत मेतद। देखिए, दुष्ट की क्या विशेषता है ये तो आपको ऊपर बता दिया गया। अब बताया जा रहा है कि सज्जन का जो व्यवहार है, सज्जन की जो विद्या है, वो किस लिए? विपरीत मेतद। विपरीत है, किसके विपरीत है? दुष्ट के जो विद्या है उसके विपरीत साधोह सा, साधु का, साधु की जो विद्या है वो किस लिए होती है? साधोह विद्या ज्ञानाय, अर्थात साधु की विद्या जो है वह ज्ञान के लिए होती है। खलस्य विद्या किमर्थम भवति? खलस्य विद्या विवादाय भवति, अर्थात दुष्ट व्यक्ति की विद्या जो है विवाद के लिए होती है। विपरीत मेतद, इसके विपरीत साधो विद्या ज्ञानाय, साधु की अर्थात सज्जन की जो विद्या है वो किस लिए होती है? वो ज्ञान के लिए होती है। खलस्य धनम मदाय, खल का अर्थात दुष्ट का धन जो है वो मद या अहंकार के लिए होता है। साधो विपरीत मेतद, और सज्जन का इसके विपरीत होता है। साधोह धनम दानाय, सज्जन का धन जो होता है वह दान के लिए होता है। खलस्य शक्ति है परेशान परिपीड़नाय, और दुष्ट व्यक्ति की जो शक्ति होती है वो दूसरों को पीड़ा देने के लिए होती है। विपरीत में तद, इसके विपरीत साधोह शक्ति रक्षणाय, अर्थात दुष्ट व्यक्ति की जो शक्ति होती है वो दूसरों को पीड़ा देने के लिए होती है। इसके विपरीत साधु की, सज्जन की शक्ति जो है दूसरों की रक्षा करने के लिए होती है। तो इस तरह से इस श्लोक में सज्जन की विद्या और धन और शक्ति का किस तरह से प्रयोग होता है या किस तरह से वह उसका उपयोग या दुरुपयोग करता है, इसके विषय में बताया गया। और साथ ही साथ सज्जनों की प्रवृत्ति और दुष्टों की प्रवृत्ति कैसी है इसके विषय में इस श्लोक में बताया गया। तो सज्जनों की जो प्रवृत्ति है वो दुष्टों की प्रवृत्ति के विपरीत होता है। दुष्ट जो होते हैं वो दूसरों को पीड़ा देने का कार्य करते हैं, लेकिन वहीं सज्जन जो है लोगों की या प्राणियों की रक्षा करने का कार्य करते हैं। यदि विद्या की बात की जाए तो दुष्ट के पास यदि विद्या हो तो उस विद्या का वो क्या करता है, वह विवाद के लिए उपयोग करता है।
अर्थात व्यर्थालाप वह करता है। इसके विपरीत साधु जो है उस विद्या को ज्ञान के लिए लगाता है। इसी तरह से धन यदि दुष्ट को मिल जाए तो उस धन को प्राप्त करके वह मद अहंकार में डूब जाता है। इसके विपरीत साधु जो है उस धन को दान आदि परोपकार के कार्यों में लगाता है। इसी तरह से यदि दुष्ट को शक्ति प्राप्त हो जाए तो उस शक्ति को वह दूसरों को सताने के लिए, दूसरों को पीड़ा देने के लिए उसका उपयोग या दुरुपयोग करता है। किंतु साधु को यदि शक्ति प्राप्त हो जाए तो वह परोपकार में लगाता है, दूसरों की रक्षा करने के लिए इसका उपयोग करता है। इसलिए कहा गया, विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति परेशां परिपीडनाय। खलस्य साधोर्विपरीतमेतद् ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। तो खल अर्थात दुष्ट और साधु, इन दोनों के विषय में अर्थात वे अपने विद्या का कहाँ उपयोग करते हैं, धन का कैसे उपयोग करते हैं और शक्ति का प्रयोग किस तरह से करते हैं, कौन? दुष्ट और सज्जन, इसके विषय में इस श्लोक में बताया गया। तो विद्या विवादाय, आइए श्लोक का अर्थ देखते हैं। दुष्ट की विद्या विवाद के लिए होती है, दुष्ट का धन मद या अहंकार के लिए होता है, दुष्ट की शक्ति दूसरों को पीड़ा देने के लिए होती है। साधोर विपरीत मेतद ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय, इसके विपरीत साधु की विद्या ज्ञान के लिए होती है, साधु का धन दान के लिए होता है और साधु की शक्ति दूसरों की रक्षा करने के लिए होती है। ये श्लोक का अर्थ हुआ। विभिन्न परीक्षाओं में अलग-अलग तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इस श्लोक में जो चार चरण हैं, उन चार चरणों में से किसी एक चरण का अर्थ लिखने के लिए कहा जा सकता है। आ, लेकिन यहां पर केवल एक आ, चरण का अर्थ आप लिखना उचित नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इस पूरे श्लोक में जो चार चरण हैं उनमें खल की और साधु की जो विशेषताएं हैं उसको कहा गया है। तो इस तरह से दोनों विशेषताएं, खल की विशेषताएं जो ऊपर दी गई हैं और साधु की विशेषताएं जो हैं नीचे की जो पंक्तियां हैं इनमें दिया गया है।
श्लोक से संबंधित जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो एक श्लोक का भावार्थ पूछा जा सकता है, श्लोक का अर्थ पूछा जा सकता है और साथ ही साथ श्लोक में जो प्रयुक्त विभिन्न पद हैं उनकी विभक्ति रूपों को पहचानने के लिए कहा जा सकता है। श्लोक में जो प्रयुक्त अव्यय पद हैं इनको पहचानने के लिए कहा जा सकता है। यदि कह दिया गया कि अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त अव्यय पदम चिनुत, अर्थात इस श्लोक में प्रयुक्त अव्यय पद है इनको चुनकर लिखिए, तब क्या होगा? तब इसके लिए होगा कि आपको अव्यय पद क्या है यह जानना होगा और वह कौन सा पद अव्यय पद है जो इस श्लोक में प्रयुक्त हुआ है ये आपको जानना होगा। तो अव्यय पदों के विषय में आप जानते हैं, यस्य व्ययम न भवति तदव्ययम, अर्थात अव्यय वे पद होते हैं जिनका कहीं व्यय नहीं होता है, अर्थात उनमें न तो कमी होती है न वृद्धि होती है। वे सदैव तीनों लिंगों में, तीनों वचनों में, तीनों पुरुषों में सदैव एक समान होते हैं। तो यहाँ हम श्लोक में देखते हैं तो च यह एक अव्यय पद है और इसका स्वरूप यथावत होता है, चाहे कहीं पर भी इसे प्रयुक्त कर लिया जाए। तो अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त अव्यय पदम अस्ति च, इस तरह से आप इसका उत्तर लिख सकते हैं, क्योंकि अन्य जो पद हैं उनमें विभिन्न विभक्तियों का प्रयोग होता है या उनके रूप स्वरूप जो हैं वे बदलते हैं, इसलिए वे अव्यय पद नहीं है। लेकिन च का स्वरूप नहीं बदलता है, इसलिए यह क्या है? यह अव्यय पद है। इस श्लोक से संबंधित प्रश्न पूछा जा सकता है, जैसे अहंकाराय इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, अर्थात अहंकाराय इस पद के अर्थ में इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? तो क्या होगा? आप श्लोक का अर्थ भली भांति आप समझ लिए हैं। अब तो अहंकार के लिए कौन सा पद का प्रयोग इस श्लोक में किया गया है यह पूछा जा रहा है, तो कौन सा पद है? बिल्कुल सही, मदाय। तो उत्तर आप लिख सकते हैं, अहंकाराय इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति मदाय। इसी तरह से अन्येषाम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, अर्थात अन्येषाम इस पद के पर्याय रूप में इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? तो अन्येषाम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति परेषाम, अर्थात परेषाम जो है अन्येषाम इस पद के पर्याय के रूप में यहाँ प्रयुक्त हुआ है।
प्रश्न यह भी पूछा जा सकता है, साधोह इति पदस्य विलोम पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? तो साधो मतलब क्या होता है? साधु का। तो इसके विलोम के अर्थ में कौन सा पद श्लोक में प्रयुक्त हुआ यह पूछा जा रहा है। तो साधोह इति पदस्य विलोम पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति खलस्य। खल का मतलब होता है दुष्ट और खलस्य मतलब दुष्ट का। साधो, देखिए साधु मतलब होता है सज्जन और साधो मतलब होता है सज्जनों का। खल मतलब होता है दुष्ट और खलस्य मतलब दुष्ट का। तो साधोह सज्जन का, खलस्य खल का या दुष्ट का। तो इस तरह से इसका उत्तर आप लिख सकते हैं। साथ ही प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि दुष्टस्य इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? तो दुष्टस्य इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति खलस्य। इस तरह से पूछा जा सकता है दा, दानाय दानाय इति पदे प्रयुक्त विभक्ति लिखत, अर्थात दानाय इस पद में कौन सी विभक्ति का प्रयोग हुआ है? तो ध्यान दीजिएगा इस श्लोक में जैसे विवादाय, ज्ञानाय, दानाय, रक्षणाय, ये जो पद प्रयुक्त हुए हैं इन सभी पदों में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। विवाद मूल शब्द है, विवाद मूल शब्द का चतुर्थी विभक्ति एक वचन का रूप बनता है विवादाय। जैसे बालक का बालकाय होता है, राम का रामाय होता है, इसी तरह से विवाद का विवादाय होता है, ज्ञान का ज्ञानाय होता है, दान का दानाय होता है और रक्षण का रक्षणाय होता है। तो इस तरह से विभिन्न जो पद हैं इनके विभक्तियों को भी आपको पहचानने के लिए कहा जा सकता है। जैसे कहा जा सकता है खलस्य इति पदे प्रयुक्त वचनम लिखत, अर्थात खलस्य इस पद में प्रयुक्त वचन को चुनकर लिखिए। तो कौन सा पद वचन का प्रयोग हुआ है, तो इसके लिए ध्यान दीजिएगा, आपको शब्द रूप जानना होगा। जैसे बालक से बालकस्य बनता है, बालकस्य कहाँ पर बनता है, कौन सी विभक्ति में बनता है, कौन से वचन में बनता है और उसका क्या अर्थ होता है, ये आपको जानना होगा। इसी तरह से खलस्य, तो खल का अर्थ क्या है, खलस्य शब्द जो कह रहे हैं इसमें कौन सी विभक्ति का प्रयोग हुआ है और कौन से वचन का प्रयोग हुआ है, इसको जब हम भली भांति जानेंगे तब निश्चित रूप से इस तरह के जो प्रश्न पूछे जाते हैं इनका उत्तर हम दे सकते हैं। तो जैसे खल मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति में इसका रूप बनता है खलस्य खलयोः खलाणाम।
तो खलस्य षष्ठी विभक्ति एक वचन का यह रूप है। तो इस तरह से आप विभिन्न शब्दों को समझें, जानें, उनके रूप को पहचानें, तब इस तरह के प्रश्नों का उत्तर आप भली भांति दे सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं।